नमस्कार मित्रों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं R M goat farm Chhapra. कैसे हैं? गुड मॉर्निंग सभी भाइयों को। कैसे हैं हम? आशा होगी सभी लोग ठीक होंगे। हम अपने फॉर्म पे हैं, आप देख के पीछे समझ ही गए होंगे। और दूसरी बात क्या, फॉर्म में बहुत कुछ अपडेट हुआ है, कुछ चेंजिंग हुआ है, कुछ बच्चे के सेक्टर इधर उधर किया मैंने है, बरसात के लेके कुछ वैक्सीनेशन कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं इसके बारे में आपको आगे जानकारी दे रहे हैं। वीडियो में बने रहिएगा, बिना स्किप किए हुए देखिएगा, आपको बहुत नॉलेज आने वाला है। सबसे पहले आप लोग समझ गए होंगे कि देखिए, जो पहले जाली का बैरिकेड था वो करीबन छः छः फीट का था, तो दो दो फीट हम लोगों ने यहाँ से वहाँ तक कटवा दिया। अब बिल्कुल फॉर्म एकदम खाली खाली लग रहा है, अच्छा लग रहा है। यहाँ से वहाँ तक का नज़ारा नज़ारा भी बिल्कुल अच्छा आ रहा है। जाली का मेन कटवाने का रीज़न ये था कि जब हमने नया फॉर्म किया था, फॉर्म किए हुए हमें एक साल हो गया, ये सावन आया तो रक्षाबंधन के दिन हमारी फॉर्म की ओपनिंग हुई थी और फिर से रक्षाबंधन की हमने पूजा पाठ हम लोगों ने करवाएंगे। तो नया जा, जाली काटने का हमारा मेन जो रीज़न था वो पहले क्या था कि बकरियां हमने इधर उधर से ख़रीद के लाया था, तो हमने चार फीट के जब जाली डाल रहे थे तो बकरियां इधर उधर बहुत सींग फंसा रही थी, टपना यानी टप के भागना चाह रही थी, तो हम लोगों ने उसको जाली को छः छः फीट तक रखा था। अब बकरियां हमारी अस्थिर हो गई है, अपने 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 जगह पे रहती है, इसलिए हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो सबसे पहले यहाँ हम लोगों का आप देख रहे होंगे ऑफिस के सामने यहाँ एक बड़ा सा जाली का था, जिसको हमें कुछ फ़ायदा कुछ दिखा नहीं, तो हमने उसको नाद में बैरिकेड किया है। और जो छोटे बच्चे हैं, यानी कि जो बीस दिन के ऊपर के बच्चे हैं, उनको हमने यहाँ रखा है अभी। और यहाँ कुछ मिट्टी डलवाएंगे अभी, पटरा का ठोकवा देंगे। और जो ये नाद दिख रहा है इसमें केवल चोकर वगैरह रखा जाएगा ताकि ये लोग अच्छे से खाए और आगे की ओर इनका विकास हो। अभी इसमें क्रॉस ब्रीड के भी बच्चे हैं, कुछ ब्लैक बंगाल के भी बच्चे हैं। और जिस तरीके से आप देख रहे हैं इस तरह से नाद का बनाने का व्यवस्था किया गया है। जस्ट सामने ऑफिस है, यहाँ जस्ट सामने लोग सोता है और यहाँ से ये इस तरीके से जाली को बैरिकेड कर दिया गया है। चलिए फर्स्ट स्टेप में हम लोग जैसे थे वैसे ही आते हैं। यहाँ बच्चे का पीने का व्यवस्था किया गया है, उस सामने उसके भी नाद है और एक नाद हमारा पहले वाला ये इस हमको इसको हम यूज में ले लेंगे एक तरफ साइड में करके। और देख रहे हैं वो भी नाद बना हुआ है। और ये जाली को, दोनों जाली को मैंने हटवा दिया, ये बीच का बड़ा सा सेक्टर कर दिया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो होता है क्या कि बच्चे, जो बच्चे बकरियां बच्चे दे चुकी हैं उनकी माँ इसमें हम लोग डाल देते हैं। तो जो जीरो पॉइंट के बच्चे रहते हैं वो ये स्टेज पे ढके होते होंगे, ये स्टेज है हमारा, इस पे ढके होंगे। और यहाँ पे एक दिन से लेके पंद्रह दिन तक का बच्चे आपको मिलेंगे। और उस साइड में आपको पंद्रह दिन से लेके एक महीने तक का बच्चे उस साइड में आपको मिलेंगे। तो दोनों को माँ जब यहाँ आज ये यहाँ आ जाते हैं तो ऊपर से बच्चा पकड़ा पकड़ा के पिलाने में बनता है और उधर एक आदमी खड़ा हो जाता है, वहाँ से बच्चा धरा धरा के यानी उसको अगले को देता है, उसको पिलाने के लिए मौका मिलता है। चलिए यहाँ पे जैसे ही आते हैं, इस सेक्टर जो पहले मैंने बच्चा वाला डाला था, इसको हमने अब प्रेग्नेंट बकरियों के लिए सेक्टर में डाल दिया है। अभी आप वाल्मीकि जी वैक्सीनेशन कर रहे हैं, वैक्सीनेशन सॉरी सौ इंजेक्शन दे रहे हैं। इंजेक्शन किस चीज़ का दे रहे हैं आप लोगों को हम दिखा देते हैं, थोड़ा सा दीजिएगा तो। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की ये आपको क्लियर दिख रहे मिल रहा है, अब मिल रहा है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का ये टॉनिक है। अभी हुआ क्या है कि बरसात का मौसम है और बरसात के मौसम में क्या होते हैं, अनेक प्रकार के जो घास होते हैं वो नया उत्पन्न लेते हैं और नया घास उत्पन्न लेने के कारण क्या होता है कि बकरियां जो है ना वो चाव से नहीं खा पाती है। कुछ बकरियां खाती हैं, कुछ को वो ठीक नहीं लगता है। और यहाँ पे बकरियां को थोड़ा सा मौसम की वजह से यानी कि सर्द गर्म की वजह से भी भूखमरी का आता है असर। तो हम लोग को जैसे भी गर्मी आता है वैसे भी विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का इंजेक्शन लगाते हैं और जैसे भी ठंड आया तो विटामिन सॉरी बरसात आया तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का इंजेक्शन इसको लगातार आज लगेगा, एक दिन बीच करके फिर लगेगा, यानी कि तीन दिन एक दिन बीच कर करके हम लोग लगा देंगे। ये देखिए, ये हमारा तिरपाल गिरा हुआ था, ऊपर से बूटन भाई चढ़ के इसको उठा रहे हैं ताकि इसको हवादार बनाया जाए और बहुत ही वेल है। और इस तरीके से यहाँ पे इसको मॉर्निंग में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का इंजेक्शन लगाया जा रहा है और शाम में इसको चोकर के साथ हिमालय बतीसा, रुचि मैक्स या हरमिंसा और साथ में कफगो, वो भी आप लोगों को हम दिखा देंगे। इस कफगो डाल के इस बकरियों को दे दिया जाता है चोकर के साथ। देखिए इसमें दिया हुआ है चोकर के साथ में, ओनली चोकर के साथ में दिया हुआ है और बकरियां खाती है जिससे इनकी भूख की बढ़ेगा। इधर देखिए, इधर बच्चे का ये जो है ना, ये हमने बच्चे का सेक्टर बनाया है। इसमें बच्चे हैं एक महीने के ऊपर के बच्चे हैं, जो भी बच्चे दिख रहे हैं सब एक महीने के ऊपर के हैं। कोई सात आठ दिन का बच्चा है, कोई पंद्रह दिन का भी बच्चा हो सकता है, इधर उधर बच्चा पिलाने में हो जाता है। लेकिन ये जो सेक्टर है, हमने जो बनवाया है इस सेक्टर को, ये जो बच्चे हमारे चरने जाते हैं उनके लिए भी इसमें बनाया, वो भी बच्चे इसी में आएंगे। वो वाला जो नाद है आपको दिख रहा है उधर से, वो वाला नाद जो है वो इन इन बच्चों के लिए है और ये वाला नाद जो है वो बड़े बच्चे के लिए है। इसमें भी कुछ क्रॉस ब्रीड के बच्चे होंगे। देखिए ये क्रॉस ब्रीड के बच्चा है, वहाँ आपको दिख रहा है वो क्रॉस ब्रीड का बच्चा है, यहाँ आपको जो दिख रहा है वो क्रॉस ब्रीड का बच्चा है। तो कुछ बच्चे इसमें भी क्रॉस ब्रीड के हैं और हमारे कुछ बच्चे क्रॉस ब्रीड के आए भी हैं अभी लेटेस्ट में, जो उधर आपको फर्स्ट स्टेप में दिखा है। ये बकरियां लोग हैं जिनका इंजेक्शन लग चुका है, इनको गलियारे में छोड़ दिया गया है ताकि इनको पहचान में आ सकेंगे, हाँ इन लोगों को हमने इंजेक्शन लगाया है। और इधर देखिए, इधर सफाई चाल चाली है। अभी सुबह का मॉर्निंग का समय है, बकरी अभी चरने गई नहीं है क्योंकि अभी शीत गिरा हुआ है, उससे पहले इसको सफाई कर दिया जाएगा। सफाई करने के बाद ये जो आपको नाद दिख रहा है ना, इसको नाद को आपको उस तरीके से जो ब्रीडर का नाद है हमारा, आपको दिखा दें, जो ब्रीडर का नाद है उस तरीके से इन सब नादों पे बांस की बैरिकेड होगा, थोड़ा सा हाइट देके, क्योंकि अंदर मुंह डाले और सिर्फ खाए। ये हमारा तोतापरी वाला ब्रीडर है, ये भी काफ़ी शानदार हुआ है जब से आया है तब से। और ये गुजरी वाला ब्रीडर, ये थोड़ा सा कमज़ोर हुआ है। इसके कमज़ोर होने का मेन रीज़न क्या है? मेन रीज़न है कि इसको एक घाव हो गया था, जिसके वजह से ये पंद्रह बीस दिन तक खाया ही नहीं और उसमें कमज़ोर हुआ है। और हमने इसको सेल के लिए भी डाला था कि हमको सेल करना है। अभी चार दांत पे है और काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है, हद से ज़्यादा एग्रेसिव ये ब्रीडर है। और ये तो ये भी ब्रीडर को हमने सेल करने के लिए सोचा है, क्योंकि इससे मैंने तीस चालीस बकरियां को क्रॉस करा चुके हैं। और अभी दो महीने के अंदर जैसे ही, क्योंकि अभी हम लोगों ने बकरियां को क्रॉस कराना बंद कर दिया है। बंद करने का मेन रीज़न क्या है कि हम लोग ज़्यादा नहीं, हम लोग सोच रहे हैं कि दो महीना, दो मंथ, हम लोग सोच रहे हैं कि दो मंथ हम लोग रुक जाए। अभी जुलाई चल रहा है और जुलाई के बाद अगस्त, तो अगर हम जुलाई में बच्चों को क्रॉस कराते हैं तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, यानी कि जो ठंडी का मौसम है उसमें ही ये बच्चा दे देगा। तो अगस्त या सितंबर में अगर हम क्रॉस कराते हैं तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, जनवरी के लास्ट में तब तक गर्म ठंड का मौसम है, धूप उगना शुरू हो जाता है और किसी से कोई दिक्कत नहीं होगा। तो मात्र हम दो महीना हम लोग रुकेंगे, ब्रीडर को बांध के रखेंगे। लगभग बकरियां क्रॉस है, कुछ बकरियां जो बची हुई हैं उनको हम दो मंथ रोकेंगे। अभी काम चल रहा है इसलिए इधर उधर पूरा सब जगह देख रहे हैं आप, फेंका हुआ है बांस बल्ली नाद। बाकी बकरियां लोग मॉर्निंग का टाइम है, बैठ के आराम कर रही हैं, पागुर कर रही हैं। बस कुछ ही देर में ये लोग चरने जाएंगे। कुछ बकरियां अंदर है, आधे से ज़्यादा बकरियां अंदर है जो वैक्सीनेशन उनका चालू है और इन लोगों का हो चुका है, इसलिए इन लोगों को बाहर छोड़ दिया गया है। और दूसरा हमने बदलाव क्या है कि ये जो मिट्टी का पूरा भरवा कि इस लेवल पे मैंने घर के जो प्लिंथ का जो सात फीट हाइट है उस लेवल में इन्होंने यहाँ पे हमने मिट्टी डलवा दिया है। देखिए यहाँ से ढलाव है, यानी गड्ढा टाइप का है, और अगले साल यहाँ से वहाँ तक हमारी जो बैरिकेड है उसके आगे जो पेड़ है वहाँ तक ज़मीन है, तो हम यहाँ से वहाँ तक बाउंड्री करवा के हम उसमें पूरा हम लोग मिट्टी डलवा देंगे। ये मिट्टी डलवाने का मेन रीज़न क्या हुआ है कि कि सबसे बड़ी बात है कि जब बारिश का आएगा तो अगल बगल खेतों में पानी लगेगी और यहाँ हमारे पास नहीं लगेगा, हमारी बकरियाँ फिर भी आराम से बाहर आके घूम सकेंगी, टहल सकेंगी। और हमने नाद का व्यवस्था अपना कर ही लिया है, तो किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। और जो बकरियों को वैक्सीनेशन हो चुका है वो बकरियां सिर्फ इसमें आएंगी, फिर पंद्रह से बीस मिनट में बाद बकरियां यहाँ से सभी लोग इस इलाके में यानी कि नदी की तरफ चरने के लिए चल देगी, पूरा बगीचा की तरफ। देखिए हर तरफ हरियाली आना शुरू हो चुका है जैसे ही बारिश आया तो। और ये जो बारिश का सीज़न है ये बकरियों के लिए लेटेस्ट सही बे बेकार का सीज़न है। बहुत सारी हद हद से ज़्यादा।
बीमारियां लेके अपने साथ ही आती है। लेकिन एक चीज़ बता दें कि जो बकरियां चराई पे, ग्रेजिंग पे रहती है, उनके लिए ये फ़ायदेमंद का चीज़ है। बस अभी पंद्रह दिन बाद जो नया घास उग, उग रहा है, जो भी देख रहे हैं आपको नया घास जो जम रहा है, ये लोग ये सब कम से कम पंद्रह बीस दिन तक ये सब धूप ले ले, सब कुछ ले ले, तो ये इसमें बहुत ही फ़ायदे की बात है। चलिए वीडियो को लंबा नहीं करेंगे, हम आगे की ओर बढ़ाते हैं और नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे की ओर हम लोग बात करेंगे। इस वीडियो में मात्र यही जानकारी थी आप लोगों के लिए कि जैसे ही बरसात आए तो आप लोग अपने बकरियों को बी कम्प्लेक्स यानी कि जो जो इंजेक्शन आता है वो लगा दे, बी कम्प्लेक्स पिला दे, कुछ बीमार बच्चों बकरियों को डिवार्मिंग भी कर दे। इस तरीके से करने से बकरियां को स्वस्थ रहेंगी। चलिए आगे की ओर बात जारी रहेगी, लेकिन हाँ, इस वीडियो को अंत होने से पहले हमें आप लोगों को एक बात बता दें कि जैसे ही बरसात आए आप लोग अपने बकरियों को डिवार्मिंग करें, लीवर टॉनिक दे और बी कम्प्लेक्स का सिरप दे, इंजेक्शन लगाए, कुछ भी करें ताकि उनकी भूख को बढ़ाए रखा जा सके। क्योंकि ये जो मौसम है, कभी बारिश होगी कभी नहीं होगी, तो जिनकी बकरियां ग्रेजिंग पर हर आप रहती हैं, उन बकरियां जो चराई पे जाती है उनमें ये समस्या आती है। जिनकी स्टॉल फीड पे है उनमें समस्या आने वाली बात नहीं है। लेकिन हमने दो साल बरसात को झेला और दो साल का अनुभव मेरा यही बता रहा है कि अगर आपके पास ये समस्या आ रही है तो इससे भी लड़ा जा सकता है। और हम लोगों ने हर समय और, और इस समय हर समय इस चीज़ की तैयारी करते हैं। और बहुत से भाइयों का कमेंट आता है कि आपका मैनेजमेंट अच्छा है, तो भैया मैं बता दूं, बिजनेस में आपको टिकना है तो मैनेजमेंट के साथ ही चलना है। आपकी अगर आपकी मैनेजमेंट को गड़बड़ हुआ तो आप बिजनेस नहीं कर पाएंगे और ना ही कोई चीज़ आपसे संभाल पाएगा। और हर चीज़ को मैनेजमेंट होता है। आदमी अगर घर चलाता है अपना, वहाँ भी मैनेजमेंट होता है कि हाँ हमें कितना खर्च करना है, कितना क्या करना है, और आवश्यकता को देखते हुए भी काम करना है। ऐसा नहीं है कि हम अपने पैकेट को दबा लें और हमारी आवश्यकता है हम सब काम को टालते रहें, वो एक दिन आपको घातक नुकसान देगा। अभी आप अगर दो रुपया बचाते हैं तो कल के रेट में आपको दस रुपये का नुकसान होने वाला है। चलिए थैंक यू आप लोग, आप हमारे वीडियो देखने के लिए। अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक शेयर तो ज़रूर कर दे। Thank you, thanks for watching.